2024 के चुनाव से पहले बिहार में बहुत बड़े सियासी उलटफेर की अटकलें शुरू हो गई हैं। jdu में हलचल तेज है और नीतीश के अगले फैसले पर पूरे देश की निगाहें लगी हैं। क्या हो सकता है, क्या होने वाला है, अटकलें क्यों लग रही हैं, एक एक खबर हम आपको बताएँगे। बिहार का सियासी पारा हाई हुआ है नीतीश कुमार के दिल्ली दौरे की वजह से। नीतीश तीन दिन के दौरे पर आज दिल्ली आ रहे हैं। अगले 48 घंटों में बड़े फैसले ले सकते हैं। खबर यह है कि दिल्ली दौरे के दौरान नीतीश की कुछ बड़े नेताओं से अनशेड्यूल्ड मीटिंग भी हो सकती है। अटकलों का बाजार गर्म है इसीलिए इसीलिए क्योंकि नीतीश कुमार इंडी गठबंधन से नाराज चल रहे हैं। नीतीश की नाराजगी के बीच सबसे बड़ा सवाल यह है कि नीतीश का अगला एक्शन क्या होगा। क्या नीतीश कुमार एक बार फिर एनडीए में वापसी कर सकते हैं या वो सिर्फ अपने गठबंधन के नेताओं पर दबाव बनाने के लिए अपनी नाराजगी दिखा रहे हैं ताकि उनको पीएम कैंडिडेट बना दिया जाए। इन सारे सवालों के जवाब अगले कुछ दिनों में मिल जाएँगे, लेकिन फिलहाल बिहार में हलचल बढ़ चुकी है। नीतीश कुमार का अगला कदम क्या होगा, इस पर अब राजनीति जो है बिहार की वो टिकी हुई है, क्योंकि नीतीश कुमार दिल्ली आ गए हैं। इससे पहले खबरें ये थी कि नीतीश कुमार इंडी गठबंधन से नाराज चल रहे हैं। राहुल गांधी ने नीतीश कुमार से बातचीत भी की थी। हालाँकि नीतीश कुमार ये कह चुके हैं कि नाराजगी वाली खबरें सरासर गलत हैं। उनतीस दिसंबर को दिल्ली में jdu की कार्यकारिणी की बैठक है। इस मीटिंग से दो दिन पहले नीतीश का दिल्ली आना बड़े संकेत दे रहा है। सूत्रों के मुताबिक अगले तीन दिन तक नीतीश दिल्ली में दूसरे दलों के कुछ बड़े नेताओं से मीटिंग कर सकते हैं और इन मुलाकातों के बाद वो कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं। मोदी के खिलाफ गठबंधन बनाने की शुरुआत नीतीश कुमार ने की थी। वो पीएम कैंडिडेट बनना चाहते थे, लेकिन इंडी गठबंधन की मीटिंग में जब खड़गे के नाम का प्रस्ताव पेश हो गया तो नीतीश नाराज हो गए। नीतीश की नाराजगी इस बात को लेकर भी है कि उन्हें इंडी गठबंधन का संयोजक नहीं बनाया गया। इस नाराजगी के बीच नीतीश एक बार फिर एनडीए में शामिल होने की अटकलें तेज कर चुके हैं। नीतीश पहले भी एनडीए से अंदर बाहर कर चुके हैं। वो पहली बार उन्नीस सौ अट्ठानवे में एनडीए में शामिल हुए थे। 2013 में जब मोदी को बीजेपी ने पीएम कैंडिडेट बनाया तो एनडीए छोड़ दिया। 2017 में दोबारा एनडीए में शामिल हो गए और 2022 में एक बार फिर एनडीए से बाहर हो गए। और अब 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले नीतीश के एक बार फिर एनडीए में वापस आने की अटकलें शुरू हो गई हैं। ऐसी संभावनाएँ जताई जा रही हैं कि नाराजगी की वजह से नीतीश कुमार एक बार फिर से इंडी गठबंधन को छोड़कर एनडीए का दामन थाम सकते हैं। पलटी मारना नीतीश कुमार का इतिहास रहा है। अब एक बार फिर इसकी अटकलें शुरू हो गई हैं, लेकिन बीजेपी नेता गिरिराज सिंह ने कह दिया है कि बीजेपी के दरवाजे नीतीश के लिए बंद हो चुके हैं।
पता नहीं ये पलटने की आदत कब से लग गई। कुर्सी के कारण ये पलटते पलटते अपने पूरे व्यक्तित्व को ही जमीन में मिला दिया नीतीश कुमार। ऐसा मिलाया कि आज न घर के रहे न घाट के रहे। भारतीय जनता पार्टी में उनके लिए दरवाजा बंद है।
गिरिराज सिंह भले ही दरवाजा बंद होने की बात कह रहे हैं, लेकिन कुछ महीने पहले नीतीश का साथ छोड़कर एनडीए में शामिल हुए उपेंद्र कुशवाहा नीतीश की पैरवी बीजेपी से करने के लिए तैयार हैं।
नहीं नहीं, एनडीए में आते हैं तो एनडीए में आएंगे तो, तो भारतीय जनता पार्टी को फैसला लेना है। एनडीए में सबसे बड़ी पार्टी भारतीय जनता पार्टी है और लगातार बीजेपी के साथ उनका गठबंधन रहा है, संबंध रहा है, तो फैसला बीजेपी के नेताओं को लेना है। नीतीश जी अगर सार्वजनिक रूप से घोषणा करें कि आरजेडी से उनका संबंध टूट गया, घोषणा करें, उसके बाद गठबंधन में एनडीए में फिर से शामिल होने की बात होगी तो फैसला बीजेपी के लोग करेंगे, लेकिन नीतीश जी के लिए पैरवी हम जरूर कर देंगे।
अब देखिए, नीतीश नाराज हैं, लेकिन खुलकर इंडी गठबंधन से अपनी नाराजगी नहीं बता पा रहे हैं। नीतीश के करीबी रहे बीजेपी नेता सुशील मोदी ने कहा कि कोप भवन में जाना नीतीश की पुरानी आदत है।
कि कोई व्यक्ति कभी कहेगा क्या कि मैं नाराज हूं? ये कहना ही इस बात का पर्याप्त संकेत है कि वो नाराज थे, नहीं तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्यों नहीं शामिल हुए? और जो पटना में <coughs> प्रचार किया गया था कि वो संयोजक बनेंगे, प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार बन सकते हैं, यहाँ तक कि लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव ने भी उनका नाम प्रस्तावित नहीं किया। तो, तो कोप भवन में गए हुए थे, 20-22 दिन के बाद पहली बार निकलकर मीडिया के सामने आए हैं, तो उनके खंडन करने से नाराजगी दूर नहीं हो जाती है। आखिर राहुल गांधी को क्यों फोन करना पड़ा? वो इसीलिए फोन करना पड़ा कि उनको मालूम था कि ये नाराज हैं। और नीतीश जी का स्वभाव है कि रह रहकर वो कोप भवन में चले जाते हैं, रह रहकर वो नाराज हो जाते हैं, उनको मनाने की आवश्यकता पड़ती है।
तमाम अटकलों के बीच jdu का पूरा एक्शन दिल्ली में नजर आने वाला है। आज नीतीश कुमार दिल्ली आ रहे हैं। कल यानी 28 दिसंबर को दिल्ली में ही jdu के राष्ट्रीय पदाधिकारियों की बैठक होनी है। परसों यानी कि 29 दिसंबर को jdu की राष्ट्रीय कार्यकारिणी और राष्ट्रीय परिषद की मीटिंग होनी है। इन बैठकों में jdu कई बड़े फैसले लेने वाली है और ये बड़े फैसले क्या होंगे? क्या ये इंडी गठबंधन के भविष्य को झटका दे सकते हैं? ये एनडीए में शामिल हो सकते हैं? नीतीश कुमार आखिर क्या करना चाह रहे हैं, ये सबसे बड़ा सवाल है। इसी पर बात करने के लिए हमारे पॉलिटिकल एडिटर देवेंद्र पाराशर हमारे साथ जुड़ गए हैं। देवेंद्र, अब नीतीश क्या करने वाले हैं? क्या एक बार फिर से पाला बदलने के मूड में नीतीश कुमार आ चुके हैं?
गठबंधन को लेकर पाला बदलने जैसे संकेत और जैसी स्थिति अभी नहीं दिख रही है, वो आगे भविष्य में हो सकती है, लेकिन अभी नहीं। अभी फिलहाल ये ज़रूर दिख रहा है कि बहुत ज़्यादा संभावना इस बात की रहेगी कि lalan singh जो कि jdu के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो अपनी कुर्सी छोड़ने का ऐलान करें और उसके बाद nitish kumar jdu के राष्ट्रीय अध्यक्ष बन जाएं। और उसके पीछे की कहानी को अगर देखें तो पहली बात तो ये कि lalan singh का एक तो वैसे 2 साल का कार्यकाल हो चुका है, लेकिन जो ज़्यादा बड़ी वजह है वो ये है कि jdu के भीतर बड़े नेताओं की फौज ऐसी है जो कि lalan singh की कार्यशैली को लेकर बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं। बहुत ऑटोक्रेटिक अंदाज में वो पार्टी को चलाने की कोशिश करते हैं। नेताओं के साथ उनके कम्युनिकेशन बहुत अच्छे नहीं रहे हैं कभी भी। बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि बहुत अहंकारी तरीके से पेश आते हैं, जो कि दिखता है उनके बातचीत में भी, उनके लहजे में भी। तो ऐसे में ये सारी शिकायतें नीतीश कुमार के पास भी पहुंची और वहां पर नीतीश कुमार को ये समझ में आ गया कि इनको बदलना चाहिए। दूसरी चीज़ कि lalan singh ही माने जाते हैं सूत्रधार बीजेपी से अलग करके नीतीश कुमार को इंडी गठबंधन में ले जाने के लिए, और उसके पीछे उन्होंने नीतीश कुमार को ये बताया था कि गठबंधन उनको पीएम पद के उम्मीदवार के तौर पर प्रोजेक्ट करेगा या संयोजक बनाएगा। ये दोनों चीज़ें नहीं हुई। तो उस बात को लेकर भी नीतीश कुमार lalan singh ने जो कुछ कहा था, क्योंकि वो करा नहीं पाए, तो उस बात को लेकर भी नाराज हैं, क्योंकि कांग्रेस के पार्टी के साथ जो शुरुआती बातचीत हुई थी lalan singh की ही हुई थी। और अब नीतीश कुमार के समझ में आने लगा कि इस गठबंधन में आने के बावजूद उनकी स्थिति कुछ अच्छी नहीं हो पाई, जो सपने उन्होंने पाल रखे थे वो हकीकत में तब्दील होते नजर नहीं आए।
जी।
कम से कम संयोजक बन जाते तो एक प्रोजेक्शन हो जाता।
हम्म।
लेकिन दूसरी तरफ अगर बात करें बीजेपी की, तो बीजेपी अभी बिल्कुल भी इस स्थिति में नहीं है कि वो नीतीश कुमार के साथ उसने कोई चैनल खोला और कोई बातचीत शुरू हुई है।
जी।
प्राची?
बिल्कुल, देखिए एक तरफ नीतीश कुमार क्या करने वाले हैं सबसे बड़ा सवाल बना हुआ है, तो lalan singh को लेकर भी कई सारी अटकलें लगाई जा रही हैं। नीतीश दो लोगों से सबसे ज्यादा नाराज हैं। एक है उनकी पार्टी के अध्यक्ष lalan singh, उन पर jdu के आरजेडी में विलय कराने की साजिश का आरोप लगा। उनसे नाराजगी की एक दूसरी वजह यह है कि lalan singh के अध्यक्ष रहते नीतीश के नाम का प्रस्ताव पीएम कैंडिडेट के लिए नहीं हो पाया। lalan singh को नीतीश कुमार अध्यक्ष पद से हटाना चाहते हैं, हटा सकते हैं। नीतीश की नाराजगी लालू यादव से भी है। नीतीश को लगता है कि लालू और तेजस्वी गठबंधन की मीटिंग में उनके नाम की पैरवी करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। नीतीश नाराज हैं, लेकिन उनकी पार्टी के नेता किसी नाराजगी से इनकार कर रहे हैं।
lalan singh के इस्तीफे को लेकर चर्चा हर जगह हो रही है।
कहाँ चर्चा हो रही है? हमारे पार्टी ऑफिस में तो कोई चर्चा नहीं है, न जानकारी है। तो चर्चा अटकलें तो आप लोग पैदा करते हैं और अटकलों को आप लोग मार भी देते हैं। जो आप सब लोग जानते हैं, कुछ दिन में लोकसभा का चुनाव होने वाला है, फिर उसके साल भर बाद विधानसभा का चुनाव होगा। तो आखिर दो दो चुनाव सामने हैं और लोकसभा का चुनाव तो समझिए बिल्कुल सामने आ गया। तो उस परिस्थिति में जनता दल यू की तो राष्ट्रीय कार्यकारिणी और राष्ट्रीय परिषद की बैठक लाजमी है।
ना कोई नाराजगी है, ना lalan singh से कोई नाराजगी है, ये पार्टी की तरफ से बताने की कोशिश की जा रही है, लेकिन अटकलों का बाजार गर्म है जो कई संकेत देता हुआ नजर आ रहा है। देवेंद्र, नीतीश कुमार अगर आज दिल्ली आ रहे हैं, क्या उनके कार्यक्रम हैं, दिल्ली आने का क्या मकसद है और किन से उनकी मुलाकात हो सकती है?
प्राची, पहली बात तो जो विजय चौधरी जी कह रहे थे, अगर jdu के पॉलिटिकल हिस्ट्री को अगर आप देखें तो समझ में आ जाएगा कि इस तरह के बयानों का कोई मतलब इस लिहाज से नहीं होता कि जब आरसीपी सिंह केंद्र में मंत्री थे jdu की तरफ से, और तब जब ये बताया जाता था कि नीतीश कुमार नाराज हैं आरसीपी को लेकर, तब भी इन बातों को खारिज किया जाता था और बाद में आपने देखा कि क्या हुआ, क्योंकि नेताओं की मजबूरी है कि पब्लिकली तो उसे स्वीकार नहीं सकते। lalan singh को लेकर jdu में ज़बरदस्त नाराजगी है, इसमें कोई दो राय नहीं। और दूसरी तरफ नीतीश कुमार का ऑप्शन की बात मैंने की, जैसा कि पहले मैंने आपको बताया कि बीजेपी के साथ अभी वो बातचीत शुरू नहीं हुई है, तो वो दिल्ली में भी आएंगे तो दिल्ली में इंडी गठबंधन के जो लोग हैं, जो बड़े नेता हैं, उनके साथ ही उनकी मुलाकात होगी, उनके साथ ही उनकी बातचीत होनी है। दूसरी तरफ पाला बदलने का प्रोग्राम अभी तक शुरू नहीं हुआ है। आ, मैं बार बार अभी तक इस लिहाज से कह रहा हूं कि आगे इसमें निश्चित तौर पे पूरी संभावना खुली रहेगी और उस संभावना के लिए भी ये बहुत ज़रूरी था कि jdu के राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद से lalan singh को हटाया जाए, क्योंकि lalan singh के बारे में jdu में पूरी धारणा बन चुकी है कि ये आरजेडी के बिहाफ पर उनके एक मेंटोर के तौर पर, देश के मेंटोर के तौर पर काम कर रहे हैं, आरजेडी के साथ सेम पेज पर लेके जा, जाना चाहते हैं jdu को। वैसा ही आरोप जैसा आरसीपी के आरसीपी सिंह के बारे में lalan singh ने लगाया था कि वो सब कुछ बीजेपी के बिहाफ पर कर रहे हैं और बीजेपी के होकर रह गए हैं, वही चीज़ आज उनके सर, सिर पर भी है। तो ऐसे में ऑप्शन नीतीश कुमार के सामने फिलहाल लोकसभा चुनाव तो बहुत कम है। कोशिश उनकी ये रहेगी कि अगर राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से lalan singh हटते हैं तो वो ये खुद अपने पास वो रखें, उसके बाद लोकसभा चुनाव में जा जाएं और उनकी जो पूरी कोशिश है वो नजर आ रही है कि किसी तरीके से कम से कम उनको गठबंधन का कन्वेनर तक बना दिया जाए ताकि एक प्रोजेक्शन वो अपना कर सकें।
हम्म।
प्राची?
बिल्कुल ऐसे देखा जा सकता है कि नीतीश एक बार फिर से प्रेशर पॉलिटिक्स करने की कोशिश कर रहे हैं, दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं, उनका एक एक एक्शन इस तरफ इशारा कर रहा है। शुक्रिया आपका देवेंद्र तमाम जानकारी।